Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा था कि सेपरेशन पीरियड का एंड कब होता है और हम अपने ट्विन से रीयूनियन में आने वाले हैं, इसके क्या साइन एंड symptoms हैं। प्रियो, आप जानते हैं कि ट्विन से सेपरेशन कब होता है? जब हमारा ट्विन हमको आईना दिखाता है तो वो हमारी सारी कमियों और कमजोरियों को दिखाता है, लेकिन हम उस बात को स्वीकार नहीं करते क्योंकि हमारे भीतर एक ईगो होता है। और जब हम उस बात को स्वीकार नहीं करते तो रनर चेजर का एक गेम शुरू होता है और इसी वजह से सेपरेशन होता है, क्योंकि उस वक्त हमारा ट्विन हमको आईना दिखा रहा होता है। वो हमको यही बता रहा होता है कि जो कमियां तुम मुझ में ढूंढ रही हो या बता रही हो वो मुझ में नहीं बल्कि तुम में है, क्योंकि मैं तो तुम में ही हूँ। जब तुम खुद पर काम करोगी, खुद को क्लियर करोगी, तो खुद ब खुद मैं तुम्हारी ओर आकर्षित होऊंगा। उस वक्त एक रीयूनियन की स्थिति बनेगी जब ट्विन का आना होता है। लेकिन हम पहले उस बात को समझ नहीं पाते, लेकिन बाद में जब खुद पर काम करते हैं तो वो सारी बातें हमको याद आने लगती है। तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स आपको बता रही हूँ जिसके द्वारा आप ये जानेंगे कि सेपरेशन का एंड कब होता है और आपके ट्विन से रीयूनियन होने वाला है, इसके क्या संकेत हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने जा रही हूँ जो ये बताते हैं कि आपका सेपरेशन पीरियड एंड होने वाला है और आप अपने ट्विन के साथ रीयूनियन में आने वाले हैं। फर्स्ट है सरेंडर टू गॉड। एक ऐसा समय जब आप अपने ट्विन से सेपरेट हुए थे, उस वक्त आपके मन में बहुत से प्रश्न थे। आपने डिवाइन से पूछा लेकिन आपको उसका उत्तर नहीं मिला। आप बहुत लड़े, झगड़े, विवाद किया, लेकिन उसके बाद भी कोई परिणाम नज़र नहीं आया। लेकिन कुछ समय के बाद आप जब उन हालातों से, परिस्थितियों से लड़ते लड़ते थक जाते हैं तो डिवाइन को सरेंडर कर देते हैं, अपने जीवन को, अपनी इस जर्नी को, अपने ट्विन को उन्हें समर्पित कर देते हैं और यही कहते हैं कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता या कुछ नहीं कर सकती, अब आप ही इसे संभालिए, अब आप ही इस जर्नी को पूरा कराएं। और तब डिवाइन का काम शुरू होता है। डिवाइन आपके पक्ष में काम करना शुरू करते हैं। तो ये वो समय है जब आप डिवाइन को सरेंडर करते हैं। सेकंड है वेटिंग की एनर्जी से बाहर आना। एक ऐसा समय जब आप अपने ट्विन से सेपरेट होते हैं तो आप वेटिंग की एनर्जी में चले जाते हैं।
और आपको ऐसा लगता है कि वो अब आएंगे तब आएंगे, लेकिन वो नहीं आते। और जब आप वेट करते करते थक जाते हैं तो आप ये निर्णय करते हैं कि अब मुझे पूरी रीति से मूव ऑन करना है, खुद की ओर फोकस करना है और आप अपनी ओर मुड़ जाते हैं। उस वक्त आपको अपने ट्विन के बारे में जानना, उनकी जानकारी लेना, उनकी एनर्जी पता करना, वो किसके साथ हैं, क्या कर रहे हैं, उसका कॉल या मैसेज कब आएगा, इसके बारे में कोई इंटरेस्ट नहीं होता, क्योंकि आप उनका पीछा छोड़ चुके होते हैं और खुद की ओर फोकस कर रहे होते हैं। तो ऐसा करके आप वेटिंग के एनर्जी से बाहर आ चुके होते हैं। थर्ड है स्वीकार भाव, यानी कि एक्सेप्टेशन। जब आप परिस्थितियों से लड़ते लड़ते थक जाते हैं तो एक ऐसा समय आता है जब आप अपने जीवन में होने वाली सारी बातों को स्वीकार कर लेते हैं, चाहे भली हो या बुरी। आपके साथ जो कुछ भी हुआ आप डिवाइन के समक्ष इसे मानते हैं और उस वक्त आप किसी भी बात के लिए सामने वाले को या परिस्थिति को दोषी नहीं ठहराते। तो उस वक्त आपके मन, हृदय, आत्मा में एक असीम शांति आ जाती है और उस वक्त आप अपने इस जर्नी में आगे बढ़ते हैं। फोर्थ है रियलाइजेशन। जब आप खुद पर फोकस करते हैं, अपने भीतर जाते हैं, मिरर एक्सरसाइज करते हैं, तो आप देखते हैं कि ऐसी कौन सी गलती, कौन सी चूक रह गई जिसकी वजह से ये सब हुआ, और उस वक्त आपको एक एक बात का उत्तर मिलने लगता है। आपको ये समझ में आ जाता है कि यहाँ पर डिवाइन का एक प्लान चल रहा है, डिवाइन का एक नियम चल रहा है, कोई ऐसा लॉ है जिसके अनुसार ये जर्नी चल रही है। और उस वक्त आप नतमस्तक हो जाते हैं, सारी बातों को स्वीकार करके आपको एहसास हो जाता है कि जो कुछ भी हुआ उसका कारण क्या था। तो वही एक परिवर्तन का समय है, क्योंकि उस वक्त आपका मन, हृदय, आत्मा पूरी रीति से परिवर्तित होना शुरू हो जाता है। फिफ्थ है डिटैचमेंट। जब आप अपने ट्विन से सेपरेट हो जाते हैं तो आप डिटैचमेंट में चले जाते हैं। लोगों का साथ, मित्रों का झुंड आपको पसंद नहीं आता, लोगों के साथ रहना आपको पसंद नहीं आता, आपको खुद के साथ एकांत में रहना पसंद आता है। और उस वक्त आप डिटैचमेंट में चले जाते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा समय खुद को देते हैं और एकांत में रहते हैं, और तब आप डिवाइन से अलाइन होते हैं और उसके द्वारा डिवाइन आपसे कन्वर्सेशन करते हैं। बहुत से साइन एंड सिम्टम्स आपको मिलने लगते हैं इस जर्नी के बारे में।
आपके मन के बहुत से प्रश्नों का उत्तर आपको मिलता है। तो उस वक्त वो स्थिति, वो समय आपको ज़्यादा अच्छा लगने लगता है, आपको खुद के साथ रहना पसंद आता है। सिक्स है unconditional love and self love. जब आप खुद पर फोकस करते हैं तो ये एक लर्निंग का समय होता है, जब आप अनकंडीशनल लव, सेल्फ लव को समझ पाते हैं। अनकंडीशनल लव यानी कि निस्वार्थ प्रेम, बिना शर्त, बिना समझौते का प्रेम, जिसमें आप सामने वाले से कोई उम्मीद नहीं करते, आप उनसे लेते नहीं बल्कि उनको देते हैं। तो वहाँ पर आप अनकंडीशनल लव को समझते हैं। और ये अनकंडीशनल लव वो है जो आप अपने ट्विन से करते हैं, कार्मिक से करते हैं या दुनिया के हर एक इंसान से करते हैं। और ये अनकंडीशनल लव डिवाइन का स्वभाव है और जब आप उसमें होते हैं तो डिवाइन आप में होते हैं। उसी प्रकार सेल्फ लव को आप सीखते हैं। जितना प्यार आप अपने ट्विन से करते थे, जब आप खुद की ओर मुड़ते हैं तो उतना प्यार आप अपने आप से करते हैं, अपने आप को प्यार देते हैं, उसको रेस्पेक्ट देते हैं। तो इससे आप में प्यार बढ़ने लगता है और इसकी वजह से वो प्यार जिसकी उम्मीद आप सामने वाले से करते थे वो आपको सामने से मिलने लगता है। तो यहाँ पर आप कंप्लीट होने लगते हैं। तो इस प्रकार आप अनकंडीशनल लव और सेल्फ लव को समझते हैं। सेवन्थ है डुअलिटी से नॉन डुअलिटी में प्रवेश करना। ये एक स्टेट ऑफ माइंड है। जब आप डुअलिटी में होते हैं तो आप एक अलगाववादी सिद्धांत में जीते हैं और वहाँ पर आपकी सोच ये होती है कि मेरा ट्विन मुझसे अलग है, उसने मुझे छोड़ दिया, उसने मुझे स्वीकार नहीं किया। लेकिन जब आप नॉन डुअलिटी में होते हैं तो आप वननेस में होते हैं और वहाँ पर आपकी सोच ये होती है कि मेरा ट्विन मेरे ही भीतर है, वो मुझसे कभी अलग हुआ ही नहीं था, उसका चला जाना ये तो एक भ्रम था। तो जिस प्रकार अनकंडीशनल लव डिवाइन का एक स्वभाव है, वैसे ही वननेस भी है, क्योंकि जब आप अनकंडीशनल लव और वननेस में होते हैं तो डिवाइन के स्वभाव में होते हैं और उस वक्त आप एक ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं जहाँ पर आपका ट्विन बाहर नहीं बल्कि आपके भीतर ही होता है और आप खुद में कंप्लीट फील करते हैं। आप अपने ट्विन को अपने ही भीतर पाते हैं और आपका अधूरापन दूर हो जाता है। एट्थ है खुद पर फोकस करना। जब आप खुद पर फोकस करते हैं, खुद को समय देते हैं, खुद के साथ समय बिताना आपको पसंद आता है, तो आप वो सारे काम करते हैं जो आपको पसंद है।
आप अपनी क्रिएटिविटी से जुड़ते हैं, उसको समय देते हैं और इससे आपकी क्रिएटिविटी बढ़ती है। आपके भीतर छुपी हुई वो प्रतिभा, वो हुनर, वो बाहर आने लगती है और जैसे जैसे आप उस पर काम करने लगते हैं उसमें आप बढ़ने लगते हैं और वही आगे चलकर आपका सोल पर्पस बनता है। उसी प्रकार नाइन्थ है पीसफुली सिचुएशन। ये एक ऐसा समय है जब आपकी माइंड बॉडी सोल अलाइन होती है और उस वक्त आपको एक ऐसी शांति महसूस होती है, एक ऐसा आंतरिक अनुभूति जिसमें आपको ऐसा लगता है कि आपका ट्विन आपके भीतर है, वो आपके साथ है और जहाँ भी आप जाते हैं वो आपके साथ जाता है। हर वक्त उसकी उपस्थिति आपको महसूस होती है। एक मिनट के लिए भी आपको नहीं लगता कि वो आपसे अलग है या आपसे दूर है। यहाँ पर आपकी आपके ट्विन से सोल मर्जिंग हो चुकी होती है। तो ये आंतरिक अनुभूति ही बताती है कि आप एक पीसफुली सिचुएशन में पहुँच चुके हैं। टेंथ है डिवाइन के द्वारा संकेत दिया जाना। जब आप खुद पर फोकस करते हैं, ध्यान करते हैं, तो डिवाइन के द्वारा बहुत से ऐसे संकेत दिए जाते हैं जो बताते हैं कि आपका separation end होने वाला है। आपको कुछ सिंक्रोनिसिटी होती है, एंजलिक नंबर दिखाई देते हैं, जैसे कि nine one nine, one nine nine, nine one one nine, triple five, eleven eleven, three six nine, one zero zero one. तो ये नंबर बताते हैं एक परिवर्तन को, बिग ट्रांसफॉर्मेशन। आपके जीवन में एक अध्याय समाप्त हो रहा है और दूसरा अध्याय शुरू हो रहा है। आप आध्यात्मिकता के मार्ग में आगे बढ़ रहे हैं, जहाँ पर आपको बहुत से अबंडेंस मिलने वाले हैं। उसी प्रकार आपको ग्रीन कलर बार-बार दिखाई देंगे, चाहे कोई दृश्य चल रहा हो टीवी पर या पेपर में या पशु पक्षियों के पंख, सब्जी तरकारी का कलर जो बार-बार आपको अपनी ओर आकर्षित करेगा। ये ग्रीन कलर आपके हार्ट से जुड़ा हुआ है, जो बताता है कि आपका हार्ट चक्र एक्टिव हो गया है, आप अनकंडीशनिंग लव में हैं। और जब आप अनकंडीशनिंग लव में होते हैं तो आपका ट्विन भी अनकंडीशनिंग लव में होता है और इसी वजह से रियूनियन होते हैं। इलेवेंथ है खुद से एफर्ट्स नहीं लगाते। एक ऐसा समय था जब आप अपने ट्विन से सेपरेट हुए थे, उस वक्त आप उनके पीछे भागते थे, उनकी जानकारी लेना चाहते थे और ये जानना चाहते थे कि वो कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं। लेकिन ये वो बातें हैं जब आप खुद से एफर्ट्स लगा रहे हैं, लेकिन एक ऐसा समय आता है जब आप अपने अनुभव में बहुत आगे निकल चुके होते हैं, बहुत कुछ सीख चुके होते हैं और आप शांतिपूर्ण स्थिति में होते हैं, इसलिए खुद से एफर्ट्स लगाना छोड़ देते हैं। उनके बारे में जानकारी लेना, उनकी एनर्जी पता करना, ये सब कुछ आप छोड़ देते हैं। तो ऐसा करने से आप खुद की ओर मुड़ते हैं। मैंने हमेशा एक बात कही है कि जब दरवाज़ा बंद है और आप उसे खटखटा रहे हैं और वो नहीं खुल रहा है, तो इसका मतलब है कि आपको शांत हो जाना है। और जब आप शांत हो जाते हैं तो दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। जब तक आप एफर्ट्स लगा रहे हैं, यानी कि दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, तब तक कुछ भी नहीं होगा। लेकिन जब आप शांत हो जाते हैं, खुद से एफर्ट्स लगाना बंद कर देते हैं, तो दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है और वही डिवाइन टाइम होता है। तो यहाँ पर जब आप खुद से एफर्ट्स लगाना छोड़ देते हैं तो उस वक्त आप पीसफुली सिचुएशन में होते हैं। ट्वेल्थ है प्योरिफिकेशन। जब आप खुद पर काम करते हैं तो एक गहन साधना करते हैं और उसके द्वारा आप अपने सेवन चक्र पर काम करते हैं और उस वक्त आपकी कुंडलिनी राइज होनी शुरू होती है। उस वक्त आपके भीतर के वो सारे वुंड्स, ब्लॉकेजेस, डार्कनेस क्लियर होने लगते हैं। कर्मा क्लिनजिंग होती है, इसके द्वारा आप प्योर हो जाते हैं, आपका प्योरिफिकेशन होता है। तो ये एक शुद्धिकरण है, क्योंकि जितनी भी थ्री डी की लेयर्स आपके ऊपर चढ़ी है, जब वो उतरती है तो आप एक पवित्र अवस्था में होते हैं, अपने रियल फॉर्म में होते हैं। वहाँ पर आप पूरी रीति से शुद्ध होते हैं, एक नए अवतार में होते हैं। तो यहाँ पर आप प्यूरिफिकेशन के द्वारा, शुद्धिकरण के द्वारा एक नए आयाम में पहुँचते हैं। थर्टीन है ट्रिगर नहीं होते। अब आपने खुद को इतना हील और बैलेंस कर लिया है कि कोई भी इंसान, कोई भी परिस्थिति आपको ट्रिगर नहीं करती, चाहे वो आपके ट्विन हो या कार्मिक्स। आप उनकी बातों का उत्तर देते हैं बड़े कॉन्फिडेंस से और वो उसका खंडन भी नहीं कर पाते। Full moon, new moon portal निकल जाते हैं, लेकिन आप अनबैलेंस नहीं होते और आपको अबंडेंस भी मिलता है। ये बताता है कि आपने अपने आप पर बहुत काम किया है और ख़ुद को बैलेंस किया है। उसी प्रकार फोर्टीन है ट्विन से सोल मर्जिंग। जब आप इस मनोदशा में आ जाते हैं कि आप डिवाइन को सरेंडर हो जाते हैं और अपने शिव को समर्पित होना, यानी अपने ट्विन को समर्पित होना, जहाँ पर आपके ट्विन आपके लिए फर्स्ट एंड लास्ट चॉइस होते हैं, तो वहाँ पर आप यही निर्णय करते हैं कि मैं कोई भी दूसरा ऑप्शन नहीं चुनूंगा या नहीं चुनूंगी। तो वहाँ पर आप एक पीसफुली सिचुएशन में होते हैं।
फिफ्टीन है ट्रांसफॉर्मेशन, एक बदलाव, एक परिवर्तन, एक चेंज जो आपके भीतर होता है, जिसकी वजह से आप नए रूप में आ जाते हैं, आप अपने रियल फॉर्म में आ जाते हैं। जिस प्रकार एक बटरफ्लाई कुकुम से जब बाहर निकलती है तो एक पूर्ण बटरफ्लाई के रूप में आकाश में उड़ती है, उसी प्रकार जब आप dark night of the soul से निकलते हैं तो आपका एक नया जन्म होता है। उस वक्त पुरानी बातें बीत जाती है, सब कुछ नया हो जाता है, आप एक नए रूप में होते हैं। आप जब भीतर से बदलते हैं तो वो प्रभाव बाहर भी दिखाई देता है और लोग आपको देखकर यही कहते हैं कि तुम इतना कैसे बदल गए, क्योंकि आप पूरी रीति से ग्रेसफुल हो जाते हैं। आपकी चमक लोगों को आकर्षित करती है, लोग मुड़ मुड़ कर आपको देखते हैं, आपको देखना चाहते हैं, आपके साथ रहना चाहते हैं, क्योंकि आपकी एनर्जी उनको अट्रैक्ट करती है। तो ये बदलाव आप स्वयं में देखेंगे, क्योंकि यही बदलाव जो आपके भीतर हुआ है वो बाहर दिखाई देता है। और एक दिन आपका ट्विन भी आकर आपसे यही कहता है कि तुम तो पूरी रीति से बदल गई हो। उसी प्रकार 16 है लाइफ पर्पस से जुड़ जाना। जब आप खुद पर काम करते हैं, खुद को समय देते हैं, अपनी क्रिएटिविटी पर वर्क करते हैं, तो आपकी प्रतिभा बढ़ती है और इसके द्वारा आप अपने सोल पर्पस से जुड़ते हैं और इसके द्वारा आप अपने सोल पर्पस पर आकर काम करने लगते हैं, चाहे वो कैसी भी प्रतिभा हो। उस वक्त आप एक ऐसे मुकाम पर होते हैं जहां पर आप अपने उस क्षेत्र से जुड़कर काम कर रहे होते हैं और यहाँ पर आपके मन में एक संतुष्टि का भाव होता है, आप पूरी रीति से कंप्लीट होते हैं।
17 है डिवाइन को ग्रेटिट्यूड पे करना। इस जर्नी में चलते हुए जब आप बहुत सा अनुभव हासिल कर लेते हैं, अपने जीवन को समझ चुके होते हैं, अपने ट्विन के साथ कनेक्शन को और इस जर्नी को, तो आप डिवाइन का धन्यवाद करते हैं, उनको ग्रेटिट्यूड पे करते हैं कि उन्होंने आपको इस तरह से मार्गदर्शन किया कि आपका हाथ पकड़कर उस मार्ग पर चलाया, हर समय आपको ढाढ़स दी, हिम्मत दिया, जिसकी वजह से आप इस जर्नी को पार कर सके। इसीलिए जब आप उन्हें ग्रेटिट्यूड पे करते हैं तो आपकी आंखों में आंसू होते हैं और वो प्रेम के होते हैं। पहले आप अपने ट्विन को याद करके रोते थे, लेकिन अब डिवाइन को याद करके रोते हैं, लेकिन ये खुशी के आंसू होते हैं। उसी प्रकार 18 है फाइव डी में पहुंच। ये जर्नी थ्री डी से फाइव डी की है। जब आप थ्री डी की मनोदशा में होते हैं तो आप सामने वाले से मांग करते हैं और ये चाहते हैं कि वो आपको एक्सेप्ट करे, लेकिन जब आप फाइव डी की दशा में होते हैं तो वहाँ पर आप बिना शर्त प्यार करते हैं, अनकंडीशनल लव में होते हैं और वहाँ पर कोई मांग नहीं होती, आप पूरी रीति से न्यूट्रल होते हैं, बैलेंस होते हैं। इसीलिए जब आपका ट्विन आ भी जाए तो भी आपको खुशी नहीं होती। जिस प्रकार आप पहले बहुत ज़्यादा खुश हो जाया करते थे तो आपको खुशी होती है, लेकिन आप उस वक्त भी बैलेंस रहते हैं क्योंकि आप न्यूट्रल हैं। तो ये जो परिवर्तन है आप में दिखाई देता है और ये बताता है कि आप पूरी रीति से कंप्लीट हो चुके हैं। नाइनटीन है सरप्राइज गिफ्ट। आपका ट्विन आपके लिए एक सरप्राइज गिफ्ट की तरह ही है जो डिवाइन की तरफ से आपके लिए भेजा जाता है डिवाइन टाइम में। और ये तब होता है जब आप पूरी रीति से खुद में मगन होते हैं, आप खुद पर ध्यान दे रहे होते हैं, खुद के काम में व्यस्त होते हैं और उसकी वजह से आपका ध्यान पूरी रीति से खुद में होता है, आपकी एनर्जी बिल्कुल भी आपके ट्विन की ओर नहीं जा रही होती है। तो ऐसे में आपको ये सोच या विचार भी नहीं होता कि अचानक से यदि आपके ट्विन आपके सामने आ जाए तो आप क्या करेंगे, क्योंकि ये पूरी रीति से सरप्राइज की तरह होता है। एक परिणाम कि जो काम आपने खुद पर किया, खुद को हील किया, बैलेंस किया, आप अपने सोल पर्पस पे आए, डिवाइन को सर्व कर रहे हैं, इसके तहत आपको आपके ट्विन से मिलाया जाए। और एक ऐसा समय जब आप वेटिंग के एनर्जी में नहीं होते, आपको मालूम होता है कि आपका ट्विन कहीं और नहीं बल्कि आपके भीतर है, आप कंप्लीट हैं और उस वक्त आपको डिवाइन टाइम का भी वेट नहीं होता क्योंकि आप अपने आप में ही व्यस्त होते हैं और ऐसे समय में आपके ट्विन का आना होता है बिल्कुल अचानक ही, और वो एक सरप्राइज गिफ्ट होता है। तो इस प्रकार आपके ट्विन से आपका रीयूनियन होता है, आपका सेपरेशन पीरियड एंड होता है। तो प्रियो, ये वो सारी बातें हैं कि किस प्रकार separation end होते हैं और आपके ट्विन से आपका रियूनियन होता है। यदि ये पॉइंट्स ज़्यादा से ज़्यादा आपको रेजोनेट होते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, बताइए इसके विषय में। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।